नमस्कार साथियों, NewsClickin में हम आपका स्वागत करते हैं। सबसे पहले आज की प्रमुख खबरें। बीते 24 घंटे में कोरोना के 16,000 से अधिक मामले। पहली बार डीजल हुआ पेट्रोल से भी महंगा। आपातकाल की 45वीं सालगिरह। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कोरोना के अपडेट से। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के फिर से सबसे ज्यादा यानी 16,922 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 418 मरीजों की मौत हो चुकी है, जिनमें से लगभग 50% लोगों की मौत अकेले महाराष्ट्र में हुई है और कोरोना के 13,012 मरीजों को स्वस्थ भी किया जा चुका है। देश भर में अब कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की कुल संख्या 4,73,105 हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के मुताबिक अभी तक सत्तावन दशमलव चार तीन फीसदी यानी दो लाख इकहत्तर हजार छः सौ संतानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है, लेकिन कोरोना से कुल चौदह हजार आठ सौ चौरानवे मरीजों की मौत भी हो चुकी है। देश में कुल सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर एक लाख छियासी हजार पाँच सौ चौदह हो गई है। Indian Council of Medical Research के मुताबिक अभी तक पचहत्तर लाख साठ हजार सात सौ बयासी सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से दो लाख सात हजार आठ सौ इकहत्तर सैंपल की जांच बीते 24 घंटे में हुई है। अब चलते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। 24 जून को लगातार 18वें दिन तेल के दाम बढ़ गए। सरकार ने कहा कि अब दाम इस तरह नहीं बढ़ेंगे, लेकिन अगले ही दिन 25 जून को फिर से दाम बढ़ गए। इस दिन तेल कंपनियों ने पेट्रोल के दाम 16 पैसे प्रति लीटर और डीजल के दाम 14 पैसे प्रति लीटर बढ़ा दिए। अब दिल्ली में पेट्रोल उनासी दशमलव नौ दो रुपये प्रति लीटर और डीजल अस्सी दशमलव जीरो दो रुपये प्रति लीटर बिक रहा है। डीजल की कीमतों में लगातार 19वें दिन बढ़ोतरी हुई है। दिल्ली में ऐसा पहली बार हुआ है कि डीजल की कीमत पेट्रोल से ज़्यादा हो गई है। जानकारों का कहना है कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में अब तक एक अंतर था कि डीजल की कीमतें पेट्रोल से कम हुआ करती थीं, इसलिए क्योंकि यह माना जाता है कि पेट्रोल धनी लोग इस्तेमाल करते हैं और डीजल आम लोगों के जनजीवन में इस्तेमाल होती है। जैसे कि पेट्रोल कार के लिए इस्तेमाल की जाती है और डीजल का इस्तेमाल ट्रांसपोर्टेशन के लिए किसानों द्वारा खेती में सिंचाई करने के लिए किया जाता है। इसलिए सरकार डीजल पर अधिक सब्सिडी देकर डीजल की कीमत कम रखती थी और पेट्रोल पर कम सब्सिडी देकर पेट्रोल की कीमत अधिक जाने देती थी। लेकिन अब यह हिचक टूट गई है। पहली बार ऐसा हुआ है कि डीजल की कीमत पेट्रोल से अधिक हो गई है। इसका सीधा प्रभाव महंगाई पर पड़ेगा।
भाड़े बढ़ेंगे, किराए बढ़ेंगे और किसानी की लागत सिंचाई की लागत की अधिक होने की वजह से बढ़ेगी। यानी आने वाले समय में डूबती हुई अर्थव्यवस्था में महंगाई भी आने वाली है। अब चलते हैं आज की सबसे बड़ी खबर पर। नरेंद्र मोदी के बाद भाजपा में सबसे मजबूत नेता और भारत के गृह मंत्री अमित शाह ने आपातकाल के 45वें सालगिरह यानी आज ट्वीट कर लिखा कि इस दिन 45 साल पहले सत्ता के लिए एक परिवार के लालच ने आपातकाल लगा दिया था। रातों रात राष्ट्र को जेल में तब्दील हो गया। प्रेस, अदालतें, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सब खत्म कर दी गई। गरीबों और दलितों पर अत्याचार किए गए। अमित शाह के जुबान से यह बातें कितनी मजाकिया लगती हैं। ऐसा लगता है कि सरकार सारे दोष दूसरे पर गढ़ती जाएगी, लेकिन सरकार की हरकतों पर कोई सवाल उठाने वाला नहीं होगा। साल 1975 में लगा आपातकाल हमारे संवैधानिक इतिहास का काला अध्याय है, लेकिन इसके खलनायक अब नेपथ्य में यानी कि पर्दे के पीछे चले गए हैं। मौजूदा समय आज का यथार्थ है, इसलिए अगर आपातकाल के संदर्भ में सोचना है तो असल सवाल यह बनता है कि मौजूदा समय आपातकाल से बेहतर है या कमतर। तो सरकार की कारगुजारियों पर ध्यान देने वाले सभी जानकार और जमीन पर लड़ रहे सभी कार्यकर्ता कहते हैं कि नरेंद्र मोदी का कार्यकाल का समय आपातकाल से भी ज्यादा खतरनाक है। अमित शाह की बात से ही शुरुआत करते हैं। क्या सत्ता की लालच की वजह से इलेक्टोरल बॉन्ड जैसी योजना नहीं लागू है, जिसमें तमाम तरह की खामियां को उजागर करने के बाद भी वापस नहीं लिया जा रहा है? कर्नाटक, गोवा, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में जिस तरह से संवैधानिक मर्यादाओं को उल्लंघन करके, उनका अनदेखा करके सरकार बनाई गई, वह सत्ता के लालच को नहीं दिखाता है तो और क्या है। जम्मू कश्मीर से जिस तरह से रातों रात अनुच्छेद 370 खत्म कर दिया गया और लंबे समय तक लोगों के रोजाना के काम को रोक दिया गया, यह रातों रात एक पूरे समाज को कैद कर दिया गया, यह आपातकाल नहीं तो और क्या है। अब बात करते हैं प्रेस फ्रीडम की, जिसकी दुहाई अमित शाह दे रहे थे। प्रेस फ्रीडम के मामले में भारत दुनिया के 180 देशों के बीच 142वें पायदान पर है। स्वतंत्र पत्रकारों को जिस तरह से सरकारों ने परेशान किया है, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज करने की कोशिश की है, उसकी लंबी फहरिस्त है। पढ़ते पढ़ते शाम से सुबह हो जाएगी। मेन स्ट्रीम मीडिया का रवैया सरकार के सामने नतमस्तक हो जाने जैसा है। समझिए कि एक तरह का अघोषित सेंसरशिप मीडिया पर लागू है। वो तो भला है आज के ज़माने में डिजिटल मीडिया है, न तो ऐसा होता कि मौजूदा समय की पत्रकारिता से सरकार की कारगुजारियों की छानबीन और आम जनता की परेशानियां पूरी तरह से गायब होती। अदालतों ने सरकार का पक्ष चुन लिया है। न्याय की भावना को अलग कर दिया है। दिल्ली हिंसा, नागरिकता संशोधन अधिनियम, जम्मू कश्मीर से Article 370 का खात्मा, विवादित बाबरी ढांचे का जो फैसला आया और जजों की नियुक्तियों के जो मामले आते हैं, ऐसी तमाम बातें हैं जो अदालतों को वहीं खड़ा करती हैं जहां वह आपातकाल के समय हुआ करती थीं। गौतम नवलखा, आनंद तेलतुमड़े, सुधा भारद्वाज जैसे तमाम कार्यकर्ता जो जेल के अंदर कैद हैं, वह मौजूदा समय की, मौजूदा निज़ाम की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की हकीकत बयान करते हैं। गरीबी तो एक ऐसा विषय है जिसके तरफ मौजूदा निज़ाम देखना भी नहीं चाहता है। कोरोना के समय गरीबी को दरकिनार कर लॉकडाउन को इस तरह से लागू किया गया कि पूरे देश के सामने प्रवासी मजदूरों के तौर पर हिंदुस्तान की गरीबी पैरों में छाले लिए सामने आ गई। घनघोर आर्थिक असमानता पर हमारे समय की सबसे बड़ी हकीकत है जिसकी तरफ सरकार देखना भी नहीं चाहती है। दलित और अल्पसंख्यकों की तो दशा और दिशा ही बदल गई है। हिंदुस्तान का कोई अखबार उठा लीजिए, हफ्ते में एक ना एक ऐसी दुर्घटना वाली खबर जरूर मिलेगी जो दलितों और मुस्लिमों के साथ हो रहे उत्पीड़न को बयान कर रही होगी। राजनीति के जानकार कहते हैं कि शासन का डिजाइन बदल गया है। कोई सैन्य तख्ता पलट नहीं होता, इमरजेंसी सरीखी कोई संवैधानिक सेंधमारी नहीं होती, बल्कि अधिनायकवादी शासक यानी कि तानाशाही शासक रोजमर्रा की राजनीतिक व्याकरण को बदलकर लोकतंत्र का खात्मा कर डालते हैं। इसमें कुल तीन तरकीबें एक एक कर आजमाई जाती हैं, जिनका जिम्मा फैसला सुनाने का होता है, यानी कि न्यायपालिका, उन निर्णायकों को कब्जे में कर लिया जाता है। जिन खिलाड़ियों से मुकाबले का मैदान सजा होता है, यानी कि विपक्ष, उन्हें एक किनारे खिसका दिया जाता है और फिर खेल के नियम नए सिरे से लिख दिए जाते हैं। आपातकाल के समय न्यूज़ क्लिक के एडिटर इन चीफ प्रबीर भी जेल में बंद थे। प्रबीर ने हालिया माहौल पर अपनी राय रखी है और बताया है कि कैसे इस समय विरोध की आवाज़ को पूरी तरह से दबाने की कोशिश की जा रही है। सुनिए उनकी राय का यह हिस्सा।
इस वक्त डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है, वॉइसेस आर मेनी मोर, बहुत सारे और आवाज है और उन सब आवाजों को दबाना मुश्किल है। पर उसके साथ साथ ये भी देखिए कि जब एक दो पर केस लग जाता है, कितने लोग इसके बाद चुप हो जाते हैं, कितने लोगों की जुबान खुद बंद कर देते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि अगर ये होता है क्या इसके लिए मैं तैयार हूं। तो ये जो एक चिलिंग इफेक्ट है आज के तारीख पे देख सकते हैं। जैसे विनोद दुआ के केस देख लीजिए, केसेस की जा रही है और एक बड़े ही फ्लिम्जी, उसका कोई आधार नहीं है, कोर्ट्स इस पे क्यों नजरअंदाज इसको कर रहे हैं पता नहीं है।
पर एक धमकी विनोद दुआ जैसे सीनियर जर्नलिस्ट को अगर मिलता है कि आप कुछ कहेंगे तो उसके लिए आप पर कहीं भी हम केस दर्ज कर सकते हैं। ये एक चिलिंग इफेक्ट है। उसके साथ साथ देख सकते हैं प्राइम मिनिस्टर की कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो लोग बड़े परेशान थे, उन्होंने कुछ ऐसे दृश्य दिखाए कि क्या वो खा रहे हैं, उस पर ये नहीं कि आपने गलत खबर छापा है, उसको एक एंटी दलित केस बना के उसका कोशिश पेश करने की कोशिश कर रहे हैं।
एफआईआर दर्ज किया गया
जर्नलिस्टों के जो स्क्रोल के सुप्रिया के ऊपर है, ऐसे लोगों पर जो बड़े अच्छे जर्नलिस्ट रहे हैं जिंदगी भर, और ऐसे कोई उन्होंने ऐसी खबर नहीं छापी जिसे उन्होंने छानबीन करके तथ्य की बिना की हो, इन लोगों पर इस तरह से केसेस किए जा रहे हैं।
शर्मा पे।
पहले सिद्धार्थ वरदराजन पर केस कर दिया गया था, मुकदमा अभी भी चल रहा है। तो आप देख सकते हैं पहले अखबारों पे, पहला इमरजेंसी में, इस इमरजेंसी में अगर कहे मीडिया के ऊपर इमरजेंसी की बात अगर कहें तो वो आ रहा है आपके डिजिटल जो प्लेटफॉर्म्स है, जो रेजिस्टेंस की बात कर रही है। रेजिस्टेंस सड़क की नहीं, रेजिस्टेंस वैचारिक स्तर की जो रेजिस्टेंस है उसकी जो बात कर रहे हैं, सरकार को क्रिटिसाइज करना जो सरकार कर रही है। और अगर कानूनी तौर पे देखें तो मान लीजिए कि इस वक्त जिसमें डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत सरकार के पास कोविड 19 के नाम पे इस वक्त उनके पास इमरजेंसी पावर्स है। ये भी एक अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी जो हम कहते थे पहले, इस वक्त अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी नहीं है, सचमुच एक्चुअली इमरजेंसी है, क्योंकि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट बहुत सारे ऐसे इमरजेंसी पावर्स केंद्रीय सरकार को देती है। और इसीलिए इस इमरजेंसी, इस कोविड 19 को मुकाबला करने के लिए एपिडेमिक एक्ट के इस्तेमाल नहीं, वो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को आगे लाए। इसीलिए उस पर उनको पावर्स, केंद्र सरकार के पास पावर्स काफी ज्यादा होता है। तो इस हिसाब से एक इमरजेंसी इस वक्त डिक्लेयर्ड इमरजेंसी है, इसको अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी भी नहीं, इसको डिक्लेयर्ड इमरजेंसी मान के चलना चाहिए कि कोविड 19 के नाम पे अब बहुत सारी चीज एडिशनली कर सकते हो, वो कर भी रहे। तो ये तो रही मीडिया की बात। और दूसरी तरह की रेजिस्टेंस जो है वो आप देख ही सकते हैं कोविड 19 और डिजास्टर मैनेजमेंट के नाम पे जितने सारे चीजें हो रही है, उससे सड़क पे जो रेजिस्टेंस पहले हो रहा था, खास तौर से जो उनकी C R, N R C, C A के तहत जो रेजिस्टेंस बिल्ड हो रहा था, उस रेजिस्टेंस इस वक्त हो नहीं सकता। तो दूसरा इमरजेंसी तो कोविड 19 हमारे सामने पेश कर दिया, और जिसके उसके आंकड़े इस वक्त जिस तरह से बढ़ रहे हैं, ये इमरजेंसी हमारे सामने लगता है जब तक वैक्सीन नहीं आएगा, 5 महीना, 6 महीना, 8 महीना, ये तो वैसे भी रहेगा।
यह थी आज की हमारी प्रमुख खबरें।
हमारी खबरों को पढ़ने के लिए आप न्यूज़ क्लिक की वेबसाइट, फेसबुक और ट्विटर से जुड़ सकते हैं और हमारे वीडियो को आप न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।